तो गुरुदेव कई बार हम लोगों का चेहरा देख करके प्रेरणा देते हैं। छोटी उम्र में भी जब भी आते हो, कैसा उतरा हुआ सा चेहरा दिखाई देता है। मुस्कुराया करो। आचार्य जी स्वयं को आप देखिएगा कभी भी, दिन में जितनी देर वो दिखते हैं, उतनी देर उनके चेहरे पर त्रिभुवन मोहिनी मुस्कान रहती है। तीन भुवन के जीवों को मोहित करने की शक्ति है गुरुदेव के पास। <clears throat> हम लोगों से गुरुदेव ने कहा, मुस्कुराया करो। हमने कहा कि गुरुदेव, ऐसे अंदर से मुस्कुराहट निकलती नहीं। तब आचार्य जी कहते हैं, <clears throat> जब मन ऊँचा होता है तो भाग्य ऊँचा होता है। ये दो शब्द अपने साथ भी जीवन में घटाने का प्रयास करिएगा। जब मन ऊँचा होता है तभी भाग्य ऊँचा होता है, नहीं तो पूरी जिंदगी ठंडी में दो दो सौ ग्राम गुड़ बेचते बेचते निकल जाती है। गुड़ बेचने वालों के साथ ठंडी में बड़ी दिक्कत होती है कि किसी ने एक पाव गुड़ मांगा, भरी ठंडी में एक पाव गुड़ दिया, फिर एक बार हाथ धोना पड़ता है, फिर ठंडा लगता है, फिर हाथ धोना पड़ता है, फिर ठंडा लगता है, फिर हाथ धोना पड़ता है, फिर ठंडा लगता है। वो ना चाहते हुए भी धन के लोभ के चक्कर में, दो पांच पैसे बचाने के चक्कर में बार बार उठता है, बार बार हाथ धोता है। कभी किसी किराने वाले की दुकान में जाकर के देखिएगा, समझ में आएगी आपको हमारी बात कि ऐसा होता है कि नहीं होता है। आचार्य श्री जी कहते हैं, मन ऊंचा करो, मन ऊंचा तो भाग्य ऊंचा। मन ऊंचा कैसे किया जाता है महाराज? ये बात आचार्य भगवंत कहते हैं कि जिन्होंने यथार्थ को देखा है उनकी नजरों से यथार्थ को देखने का प्रयास करो। अभी हम अपनी नजरों से यथार्थ देखते हैं और जो दिखता है वो सत्य होता है, ये कोई जरूरी नहीं होता। दुनिया में प्रत्यक्ष दिखने वाली हर वस्तु वैसी ही है, ऐसा होता नहीं बंधुओं। देखने के बावजूद कई बार आंखों के सामने से झूठ होकर के निकल जाता है। आचार्य श्री जी कहते हैं मन ऊंचा करो, मन ऊंचा तो भाग्य ऊंचा। अब मन ऊंचा कैसे बनाया जाता है तो आचार्य कहते हैं कि जिन्होंने यथार्थ देखा है उनकी नजरों से यथार्थ देखने का प्रयास करो। जिन्होंने यथार्थ को देखने के लिए अपना जीवन खपाया, एक दिन का उपवास करते हैं ना तो चेहरा मुरझा जाता है, पूरे चेहरे का पानी उतर जाता है, होता है कि नहीं? किसी साधक ने उस यथार्थ को पकड़ने के लिए तेरह महीने आठ दिन तक लगातार उपवास किया।
किसी ने छह महीने तक, किसी ने एक साल तक। बाहुबली भगवान एक वर्ष तक निराहार खड़े रहे, तब जाकर के अंतरचक्षु से उनको जीवन का कुछ यथार्थ मिला। शरीर से खड़े थे लेकिन अंदर से मुस्कुराहट कम थी। एक साल लगा, चेहरे का पानी मुरझाया नहीं। उनकी दृष्टि से यथार्थ को देखने का प्रयास करो, वो यथार्थ में क्या कहते हैं, कैसे वो <clears throat> अपनी उस सत्य दृष्टि से दुनिया को लाभान्वित करना चाहते हैं। आज की साइंस ने और आज के मेडिकल डिपार्टमेंट ने हमारे दिमाग की, ब्रेन की सेटिंग पूरी की पूरी बिगाड़ दी है। मोबाइल चलाते हैं ना, मोबाइल चलाते चलाते कई बार उसको रिबूट करना पड़ता है। ऐसे लाइफ को भी कई बार रिबूट करना पड़ता है। जैसे मोबाइल चलाते चलाते बार बार आपको उसको नया वर्जन चाहिए पड़ता है, ऐसे इंसान को भी अपना नया वर्जन पैदा करना पड़ता है। नया साल आने वाला है दो तीन दिन के बाद, अपना 2024 में एक नया वर्जन पैदा करिए जिसकी जरूरत है पूरे विश्व को। अपने आप की लाइफ को थोड़ा रिबूट करिए, अपने आप को दोबारा एक बार चार्जिंग स्टेशन पे लगाइए, उद्बोधनों से अपने जीवन की धारा को बदलिए और सबसे पहले चिंतन करिए। हम सुबह छह बजे से लेकर के रात को दस बजे तक खाते हैं, उसके बाद भी शरीर को संभाल नहीं पाते हैं। जिन सिद्ध परमेष्ठियों ने, जिन तीर्थंकरों ने महीनों बरसों उपवास करने के बाद कैवल्य की प्राप्ति की होगी और उनने अपने ज्ञान में कोई शब्द, कोई बात ढूंढी होगी, फिर उन्होंने देशना दी होगी, उस देशना को हमारे पुण्य से हमारे हाथ तक आ गई। हाथ में है वो देशना, लेकिन हाथ में होने के बावजूद वो देशना मंदिरों में, पुस्तकों में बंद पड़ी है। हम कभी स्वाध्याय करना पसंद नहीं करते। मन ऊंचा कैसे होगा? मन ऊंचा नहीं होगा तो भाग्य ऊंचा कैसे होगा? उनका देखा हुआ यथार्थ हमारी आंखों में दिखाई नहीं देता, हमको दिखाई देता है हमारी देखी हुई चीजें। आचार्य भगवंत कहते हैं, जैन कुल में आ गया है, लाभ का अवसर मिलेगा लेकिन लाभ नहीं उठाएगा। अरे महाराज, हमने तो सुना था कि लाभ का अवसर मिलने पर लाभ उठाया जाता है, लेकिन <clears throat> आचार्य भगवंत कहते हैं कि लाभ का अवसर मिलने पर भी वो लाभ नहीं उठाता, तब जाकर के उसके जीवन में सुख और सौंदर्य बढ़ता है। आचार्य महाराज कहते हैं, अवसर का लाभ मिलने के बावजूद, लाभ का अवसर मिलने के बावजूद लाभ नहीं उठाएंगे, तब जाकर के भाग्य ऊंचा बनेगा। दुकान में कोई पचास रुपए का सामान लेने के लिए आया, आपकी दुकान खूब चल रही थी, गले में सैकड़ों नोट पड़े थे, अचानक उसने अपनी जेब से पाँच सौ रुपए का नोट निकाल करके दिया और <clears throat> आपने गले में डाल लिया। आपको समझ में नहीं आया, थोड़ा सा मिसकंफ्यूजन हुआ और आपने पचास रुपए उसको वापस कर दिए और वो लेकर के चला गया। लाभ का अवसर मिल गया। आपको लगा एक सेकंड में चालबाजों का दिमाग काम करता है, एक सेकंड में। ऐसा आपके साथ भी कभी जीवन में किया होगा। देखिएगा कि कभी पचास रुपए का सामान लेने कोई आया, पाँच सौ का नोट दिया और आपने धीरे से पचास वापस दिया और वो पचास का नोट लेकर के चुपचाप वापस चला गया। आधे घंटे बाद आकर के बोलता है, भैया हमने पाँच सौ का नोट दिया था। आपने देख भी लिया था कि दिया तो पाँच सौ का ही है, लेकिन आप ट्राई मार रहे थे कि अगर पचास में मान जाता है तो बहुत अच्छी बात है, तो पचास में वो मान के चला गया। अब आधे घंटे लेट होने के बाद आप शेर हो गए। आप बोलते भैया सौ का दे के गए थे। नहीं भैया हम पाँच सौ का दे के गए। भैया गले में नोट, आप गल्ला खोल के दिखाओ, गले में तो हजारों नोट पड़े हैं, कौन सा नोट है तुम्हारा? पाँच सौ के पचास पड़े हैं, सौ के पड़े हैं। वो लाभ का अवसर मिलने के बाद भी जो व्यक्ति लाभ नहीं उठाता उसकी पूरे संसार में कीमत बढ़ती है। लेकिन आपने एक बार लाभ उठा लिया, आपकी आदत पड़ गई धीरे धीरे इसी तरीके का फ्लर्ट करने की। दुकान में एक बार फ्लर्ट करने की आदत पड़ गई, वो फ्लर्ट करने की आदत धीरे से दुकान से उठ करके घर के अंदर आ गई। घर के अंदर वो फ्लर्टिंग करने की आदत आ गई तो आप अपनी पत्नी के साथ, आप अपने बच्चों के साथ धीरे धीरे वही फ्लर्टिंग करने लगे जो फ्लर्टिंग कभी आपने अपने पड़ोसी या किसी अनजान व्यक्ति के साथ की थी। जब आप अपने परिचित के साथ करने लगे तो आपका मन धीरे से और नीचा हो गया। फिर नीचे की करामात क्या हुई कि पत्नी ने कुछ पूछा, सही जवाब देते तो बात बिगड़ जाती, एक झूठ का सहारा और ले लिया। झूठ का सहारा लेकर के पत्नी को कन्विंस किया, पत्नी मान गई। मानना ही था क्योंकि उसका तो विश्वास आपके ऊपर चलता है। आपने कह दिया यहाँ से आ रहे हैं तो वो मान जाती है, सत्य समझने के बावजूद मान जाती है। ये उसकी खूबी होती है, वो यथार्थ को समझती है, उसके बाद भी बोल देती है अब जो बोल रहे हैं सो मान लो। लेकिन आपकी आदत बिगड़ गई। एक बार आपकी आदत बिगड़ी, फिर धीरे धीरे वो आपने अपने बच्चे के साथ किया, फिर बच्चे के साथ, पत्नी के साथ, पड़ोसी के साथ करते करते वही फ्लर्टिंग आप अब अपने साथ करने लगे।
जब आप अपने साथ उसी तरीके का धोखा करने लगे, अब आप कहते हैं जो होगा देखा जाएगा। ये क्या है? ये शब्द जैन शासन में पैदा हुआ व्यक्ति बोल नहीं सकता। जैन शासन का व्यक्ति बोलता है कि जो होगा देखा जाएगा नहीं, भगवान ने जो देख लिया है, यथार्थ जो मुझे बता दिया गया है, चेतावनियां जो मुझे दे दी गई हैं, हम जैन धर्मावलंबी हैं, हम उसके ऊपर ही चलते हैं। लाभ का अवसर मिलने के बाद भी जो लाभ नहीं उठाता है उसको व्रती कहते हैं बंधु।